Hello first class kids. Kids, today we are going to learn ARTY and CRAFTY. So take out your ARTY and CRAFTY book, page number 24. Okay. A cock stepwise drawing. ठीक है, हमने क्या करना है, ये क्या है, कॉक, मुर्गा। ठीक है, कॉक की हमने स्टेप वाइज क्या करना है, ड्राइंग करनी है। यहाँ पे देखो स्टेप वाइज बताया हुआ कि कैसे आपने बनाना है इसको। ठीक है, फर्स्ट ड्राइंग देखो, draw the top of the head. सबसे पहले उन्होंने क्या किया हुआ, top of the head draw किया हुआ है। उसके बाद एड जिगजैग बिलो, उसके नीचे ही यहाँ पे जिगजैग जो है बनाया हुआ, ठीक है, उसके नीचे ही। उसके बाद है थर्ड स्टेप क्या है, draw the belly and back as shown. ये देखो उसकी बेली और बैक बनाया हुआ यहाँ पे, ठीक है, ऐसे ही आपने बनाना है। उसके बाद start the tail further, start the tail feather, यहाँ पे टेल बनानी है फिर उसकी, ओके, ऐसे। फिर उसके बाद आ जाएगा finish feather lines, feather lines finish करनी है, ओके। उसके बाद नंबर सिक्स है एट द बीक, उसकी beak, comb and eyes, eyes भी, कॉम भी एंड बीक भी, okay. Draw the wings and start the legs below, यहाँ पे विंग्स बनाया हुआ है और इसके स्टार्ट द लेग्स बिलो किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो finish feet and add horizon line, horizon lines जो है ऐड की हुई है इसमें, ओके। इसी तरह से आपने ये कॉक जो है पेज नंबर 25 पे ड्रॉ करना है। किस पे ड्रॉ करना है, पेज नंबर 25 पे, okay. So let's start. First of all देखो आपने यहाँ पे देखो फर्स्ट स्टेप क्या था, ये टू बॉक्सेस में, ठीक है, इनको ऐसे ड्रॉ करना, आपने भी करना है ड्रॉ इसको, ठीक है। ये देखो यहाँ से ले जाते हुए ऐसे और ऐसे, ओके, ये ड्रॉ कर लिया। इसके बाद जिगजैग ड्रॉ करना आपने, क्या ड्रॉ करना है, जिगजैग, ओके, जिगजैग ड्रॉ हो गया। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप क्या था, अब हम उसका बेली और बैक ड्रॉ करेंगे।
ओके, ये हमने क्या किया इसका बेली और बैक ड्रॉ ये हो गई। उसके बाद हम इसकी टेल ड्रॉ करेंगे यहाँ से, यहाँ से ले जाते हुए टेल आपने यहाँ से ऐसे यहाँ तक ड्रॉ करनी है। ओके, टेल ड्रॉ होगी। उसके बाद ओके ऐसे ड्रॉ करना है। उसके बाद आप इसको टेल, टेल में फर्दर लाइंस बनाओगे, ठीक है, ऐसे हो गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आ जाओ। अब आप इसका क्या बनाओगे, इसकी बनाई है आपने बीक, क्या बनाई, बीक। ओके, यहाँ पे क्या बनाओगे आप इसकी आईज, बन गई आईज। उसके बाद आप अब बनाओगे आप इसके फर, क्या बनाओगे, फर बनाओगे, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद इसकी लेग्स ड्रॉ करोगे आप, क्या ड्रॉ करोगे, लेग्स, हो गई। अब इसके नीचे इसके फीट ड्रॉ करोगे, ओके, Okay, ये इसके फीट ड्रॉ हो गए। अब आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ पे, हॉरिजॉन लाइन। ओके, इस तरह से आपका ये जो कॉक है वो रेडी हो जाएगा, ठीक है। और फिर आपने इसमें क्या करना है, कलर्स करने हैं। ओके, जैसे इस पिक्चर्स में दिया हुआ ना, ये देखो इस पिक्चर में दिया हुआ ना, वैसे आपने इसको पूरा कलर करना है अच्छे से। Okay, understand, thank you.